यह है DUBLIN के एयरपोर्ट का हाल, बहुत ही ज़्यादा भीड़ है, बहुत ज़्यादा भीड़। और अभी हमें HARDIK PANDYA भी यहाँ पर मिले थे, इनकी फ़ोटो आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। तो जी अब हम एयरपोर्ट की बस में बैठ चुके हैं सोलह नंबर में, जो कि सिटी सेंटर से ज़्यादा DUBLIN एयरपोर्ट। और ये नॉर्मल सिंपल बस है जिसका फेयर है सिर्फ two euro sixty cent per person. बाकी एक्सप्रेस चलती है और कई तरीके की बसेस के नंबर हैं जो आठ यूरो लेते हैं एक तरफ से, और अगर डबल आप लेंगे तो दस या बारह यूरो लेते हैं। तो हमने इसके बारे में पता किया था इसका फेयर का भी, तो flat two euro sixty cent इसका है, जो आपको एयरपोर्ट लाती और ले जाती है हमारे सिटी सेंटर से। ये लगेज रखने की स्टोरेज है, अगर इनमें आपका लगेज नहीं आता है तो बस नहीं चलाते हैं, तो यहाँ पर बिल्कुल ये स्टैंडर्ड मेंटेन किया जाता है। तो मुझे जो जी मेल आ गई थी चेक इन के लिए, और उसमें लिखा था कि आपको साढ़े तीन घंटे मिनिमम पहले आना पड़ेगा। नॉर्मली क्या होता है कि यहाँ इंग्लिश एयरपोर्ट पर लोग ज़्यादा देर पहले नहीं आते हैं, दो घंटा डेढ़ घंटा ऐसे आ जाते हैं तो भी उनकी बोर्डिंग हो जाती है। लेकिन इस बार मिला कि साढ़े तीन घंटा पहले आपको आना ही है। और भीड़ जो है वो इतनी ज़बरदस्त है, बहुत ही ज़बरदस्त, हर जगह लाइन्स ही लाइन्स, क्यूज़ ही क्यूज़ है सारे में। इसका मतलब टूरिस्ट ओपन हो गए हैं और काफ़ी लोग अब ट्रैवल कर रहे हैं। तो जनाब बहुत ज़बरदस्त भीड़ है यहाँ। अब लगे हुए फ़िलहाल हम वीज़ा चेक्स की लाइन में, क्योंकि आ, हम जब ऑनलाइन चेक इन करते हैं तो एज इंडियन पासपोर्ट होल्डर हम बोर्डिंग पास जनरेट नहीं कर सकते, क्योंकि हम वीज़ा ऑन अराइवल के लिए हम इंडियंस एलिजिबल नहीं हैं। तो इसलिए हमारी लाइन जो है वो अलग है, हम वीज़ा चेक में लगे हुए हैं और इसलिए अब हमें अपने बैगेज वगैरह वहीं पर देना होगा। नहीं तो नॉर्मली जो है बैग्स मशीन्स लगी हुई, वहीं पर आपको खुद ही बोर्डिंग पास जनरेट करना होता है। आपका एक वो टैग निकला था जिसको आपको बैग के हैंडल पर लगाना होता है और फिर आप आगे सीधा जा सकते हैं अपने बोर्डिंग पास को लेके। मैं आपको दिखाता हूँ कि कहाँ पर वो मशीन्स हैं। ये जैसे आप देख सकते हैं ये मशीन लगी हुई है, यहाँ पर अपना बोर्डिंग पास डालें, वो दिख रहा है वो वेइंग स्केल है, वहाँ पे बैग रखते हैं, वेट आता है, यहाँ से टैग निकलता है, उस टैग को लगाते हैं बैग के साइड वाले इस हैंडल पर, और उसके बाद सीधा बैग जो है जमा कर देते हैं और आप सीधा बोर्ड कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल देखिए हालत ये है कि कितनी भीड़ है यहाँ पर, ज़बरदस्त भीड़ है, ज़बरदस्त एकदम। और ये रहा जी, जैसा आप देख सकते हैं कि वीज़ा चेक लिखा हुआ है, हमारे जैसे बेचारे जिनको वीज़ा चाहिए चाहिए उनके लिए है ये। तो जी बोर्डिंग पास वास तो मिल गए हैं, लेकिन भीड़ देखो मतलब DUBLIN एयरपोर्ट पे कितनी है। ये सारी क्यूज़ हैं जो लंबी लंबी इन्होंने घुमा रखी है, बहुत भीड़ है, ज़बरदस्त चल रहा है एयरपोर्ट ये। अब जाके लॉन्च ढूंढेंगे, लॉन्च एक्सेस करेंगे, उसके बाद में कुछ रिफ्रेशमेंट लेके फिर आगे बढ़ेंगे।
तो जी मैं आ गया लॉन्ज एक्सेस करने के लिए यहाँ पर, और हम non veg roasted Italian penne pasta grilled vegetables हैं। This should be vegetarian I think, pasta should be vegetarian without egg. Good, तो थोड़ा सा पास्ता ही ट्राई कर लेते हैं। फिर ये कह रहे हैं कि विदाउट एग है। ये जैम जो होंगे जेकब्स क्रैकर्स क्या हैं, नहीं ये तो नहीं समझ में आएंगे। पेस्ट्री रखी हुई हैं, फल रखे हुए हैं, चिप्स हैं, चिप्स थोड़ी सी ले लेता हूँ, चिप्स थोड़ी ले लेता हूँ, जूसेस हैं, अच्छा मिल्क भी है, हम्म एक ले लेता हूँ, बिस्किट यहाँ पर। और तो भी यही ले पाया जी, मेरे पास तो और कोई ऑप्शन ज़्यादा है नहीं वेजिटेरियन के लिए। बिस्किट्स हैं, चिप्स ले लिए, एक ब्रेड ले लिया, थोड़ा सा बटर ले आए हैं, थोड़ा सा वेजी पास्ता है ये ले आए हैं, उस पर लिखा था कोई वेज है, अब बाकी भगवान जाने। तो ये स्टोरी थी जी यहाँ की लॉन्च की, छोटा सा लॉन्च, यही बस आपको दिखाना और बताना था। ये देखो जी, ये है आयरलैंड का कमाल। यहाँ अगर देखोगे जहाँ ये प्लेन खड़ा हमारा, तो यहाँ पे हो रही है बारिश। आपको अगर दिखाई दे रहा हो तो ज़मीन पर बूंदें पड़ रही हैं, बारिश हो रही है। अब मैं दिखाता हूँ आपको खाली पाँच सौ फुट दूर, पाँच सौ भी क्या दो सौ ही होगा, जहाँ ये प्लेन खड़ा है। यहाँ पे देखो पूरा नीला आसमान और यहाँ पे धूप निकल रही है। यहाँ बारिश का कोई लेना और देना नहीं है बिल्कुल भी। जहाँ ये वाला प्लेन खड़ा है, ये है आयरलैंड का कमाल। दिन में चार बार बारिश होगी, चार बार धूप निकलेगी और हो सके चार बार ही ओले भी पड़ जाएं। और हम तैयारी कर रहे हैं बोर्डिंग की। हमारा प्लेन जो है वो लेट हो गया है, सवा सात हो गए हैं, सात बजे का बोर्डिंग टाइम था। देखो कब लेके जाएंगे। वो तो चलो ये यूरोप है जो यहाँ अंधेरा नहीं होता, नहीं तो और दिक्कत हो जाए। यह है DUBLIN के एयरपोर्ट का हाल, बहुत ही ज़्यादा भीड़ है, बहुत ज़्यादा भीड़। और अभी हमें HARDIK PANDYA भी यहाँ पर मिले थे, इनकी फ़ोटो आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। तो बोर्ड कर लिया जी फ्लाइट, लेट ज़रूर है आधे घंटे के आसपास, लेकिन चलिए खैर चढ़ गए। और ख़ास बात ये हुई है कि नॉर्मली जो विंडो प्राइसेस होते हैं रयान एयर में कुछ भी फ्री नहीं होता, या तो आपको रैंडम सिलेक्शन लेना पड़ता है जब आप ऑनलाइन वेब चेक इन करते हैं, या फिर आपको सीट सिलेक्ट करनी होती है जो सात आठ यूरो से और काफ़ी ऊपर तक जाती है। नॉर्मली विंडो प्राइस जो होता है, विंडो सीट प्राइस जो है वो बारह पंद्रह यूरो होता है। तो मैंने नॉर्मली रैंडम सीट सिलेक्शन किया था हम दोनों के लिए, और हम दोनों को ही विंडो सीट मिल गई फ्री में। ये भी एक कमाल की बात है। देखिए जैसे आप देख सकते हैं रेनबो निकला हुआ, जिसे इंद्रधनुष भी कहा जाता है, और अभी भी थोड़ी थोड़ी बारिश यहाँ पर हो रही है। क्लियरली अगर आप देख सकें थोड़ा ध्यान से, ये है रेनबो।
देखिए कितना हरा भरा और सुंदर दिखता है DUBLIN शहर यहाँ से।
Please refrain from smoking until reaching the smoking designated area outside the terminal building. Your large electronic devices must be still switched off and stowed away, but you may not use your
तो जी AMSTERDAM पहुँच गए। इमिग्रेशन पे बहुत ज़बरदस्त सवालात हुए, मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वो तो हम परफेक्ट थे, नहीं तो शायद उन्होंने वापस हमें भेज दिया होता। इतने ज़बरदस्त क्वेश्चंस किए थे। तो ये होगा वो। और बाकी अब हम जा रहे अपने होटल की तरफ, क्योंकि रात को बारह बजे का टाइम हो रहा है। ट्रेन्स का ऐसे स्केड्यूल है, वहाँ से हम स्लोटरडेक आ गए और उसके बाद में अब होटल की एक दूसरी बदलनी थी, तो वहाँ से वॉक दिखा रहा था लगभग पच्चीस मिनट की। तो मैंने कहा मौसम ठीक है, तो हमने वॉक करने का फ़ैसला किया। अब हम वॉक करते हुए होटल जा रहे हैं और दो बहुत बड़े बड़े बैग हैं, इससे दिक्कत ये नहीं तो वॉक की ऐसी कोई परेशानी नहीं है। अब जा रहे हैं वॉक करते हुए। बाकी इमिग्रेशन पे क्या पूछा क्या करा वो आपको बताएंगे बाद में होटल पहुंच के। चल, रात को इसलिए प्रेफर नहीं करना चाहिए ट्रैवल, कोई भी फ़्लाइट हो कुछ भी ऐसे जो लेट रात को आए या ट्रांसपोर्टेशन की जो है दिक्कत हो जाए। अब पच्चीस मिनट के बाद गूगल मैप की मदद से हम पहुंच गए हैं होटल। हमारे सामने है होटल, ये रहा हमारा होटल। आ गए हम होटल। चलिए देखते हैं, अब चेक इन करते हैं, फिर आराम करेंगे, हम मिलेंगे सुबह के क्या कहानी रहती है हमारे होटल की।